Euphorbia hirta asthma weed. नमस्कार, मैं Dr. Lal Ratnakar Singh आज आपको जिस पौधे के बारे में बताने जा रहा हूं, इस पौधे का नाम है Euphorbia hirta, जिसे Dudhia Sag के रूप में जाना जाता है। यह पौधा हमारे आसपास किसी न किसी रूप में उपलब्ध होता है। जानकारी के अभाव में हम इस पौधे के गुणों का उपयोग नहीं कर पाते हैं। तो आइए आज हम जानें Euphorbia hirta या Dudhia Sag के बारे में। यह पौधा देखने में कैसा लगता है, इसे हम कैसे पहचानेंगे, यह कहाँ पाया जाता है, इसके पौष्टिक गुण क्या-क्या हैं, इसके औषधीय गुण क्या-क्या हैं और इनके गुणों का उपयोग हम किस प्रकार कर सकते हैं। इस पौधे का बोटेनिकल नाम है Euphorbia hirta, जो यूफॉर्बिएसी फैमिली का सदस्य है। सामान्यतः इसे Asthma weed कहा जाता है क्योंकि Asthma रोग के उपचार में यह उपयोगी है। हिंदी में इसे बड़ा Dudhi, बंगाली में Baro karni, तमिल में Ammam paccharshi, मराठी में Dudhi, तेलुगु में Nana balu, मलयालम में Nelapalai और झारखंड में इसे Dudhia Sag के रूप में जाना जाता है। यह पौधा सीधा या जमीन पर लेट कर बढ़ने वाला वार्षिक हर्ब है, यानी छोटा पौधा है, जिसकी लंबाई 15 से 50 सेंटीमीटर होती है। यह व्यर्थ पड़ी खाली जमीनों में, हमारे लॉन्स में, रोड्स के किनारे, बाग बगीचों में और जंगल में खरपतवार के रूप में स्वयं उगने वाला पौधा है। इसके पौष्टिक गुणों के बारे में अगर हम देखें तो इसमें Protein, फैट, Fiber और कार्बोहाइड्रेट काफ़ी अधिक मात्रा में पाया जाता है। प्रति 100 ग्राम साग में 12.57 ग्राम Protein और 36.59 ग्राम Fiber पाया जाता है। Protein और Fiber की अत्यधिक मात्रा और फैट की अत्यंत अल्प मात्रा इस पौधे को पौष्टिक गुण प्रदान करती है। इसी प्रकार यदि हम इसके मिनरल कंपोनेंट्स के बारे में देखें तो इसमें calcium, iron, phosphorus, potassium, sodium और अन्य कई मिनरल्स पाए जाते हैं। आप देख सकते हैं कि इसमें ये सारे मिनरल की मात्रा बहुत अधिक है, सामान्य से बहुत ज़्यादा है। यही कारण है कि इसे अत्यंत पौष्टिक पौधा माना गया है। अब इसे पहचानने के लिए यदि हम इसका स्टेम देखेंगे तो यह फोर एंगल्ड होता है और यह पूरी तरह पीले रंग के रो, रो, रोमों से घिरा हुआ होता है, बहुत डेंसली कवर्ड होता है। पत्तियां इसकी अपोजिट होती हैं, जैसा कि आप ये देख सकते हैं।
1.3 से 3.8 सेंटीमीटर लंबी होती हैं, 0.6 से 1.6 सेंटीमीटर चौड़ी होती हैं और इसका एपेक्स एक्यूट होता है, इसका बेस अनइक्वल साइडेड होता है और इसकी मार्जिन कांटेदार होती है। यह पौधा रोओं से युक्त होता है और ऊपरी सरफेस इसकी डार्क ग्रीन कलर की और निचली सरफेस पीले रंग की होती है। फूलों को अगर हम देखें तो इसमें बहुत सारे फूल गुच्छों में पाए जाते हैं जो कि 1.3 मिलीमीटर लंबे होते हैं और बहुत छोटे होते हैं। यह गुच्छे में गोल आकार के हो जाते हैं और हरे और पीले रंग के होते हैं एक्सिलरी साइम्स में। फ्रूट इसके कैप्सूल प्रकार के होते हैं, 1.25 मिलीमीटर डाया के होते हैं और हेयर से कवर्ड होते हैं। ये इसके सीड जो होते हैं वो एंगुलर होते हैं, 0.8 मिलीमीटर लंबे होते हैं, रेडिश ब्राउन कलर के, और यह समर में खिलते हैं। अब यह किस सीजन में मिलता है और कैसा, कैसे इसको उपयोग करेंगे, तो यह पूरे वर्ष पाया जाता है। इसका जो एरियल पार्ट होता है, जो धरती के ऊपर का भाग है, उसको समर में जब फ्लावरिंग हो जाती है तो उसको तोड़ा जाता है और सुखा करके ऑफ सीजन यूज के लिए रखा जा सकता है। बेसिकली यह एक Famine Food है, माने जब अकाल पड़ जाता है, जब खाने के लिए और चीज़ों की कमी होती है, तो यह पौधा जो स्वयं उगता है, वीड के रूप में पाया जाता है, इसका उपयोग करने से न यह भोजन प्रदान करता है बल्कि यह पौष्टिकता भी प्रदान करता है। इसकी न्यूट्रिशियस वैल्यू काफ़ी ज़्यादा है। इसकी पत्तियों को कुक करके खाया जाता है। इसके अतिरिक्त Euphorbia tea के रूप में भी इसका उपयोग होता है। यूफोर्बिया चाय के लिए इस पौधे को पूरा तोड़ा जाता है और उसको पानी में भिगो दिया जाता है दो मिनट के लिए। इसके बाद टैप वाटर में इसकी धूल और गर्द को साफ किया जाता है। फिर इसे बॉयल किया जाता है 10 मिनट। उसके बाद 20 मिनट के लिए इसको छोड़ करके इसको छान लिया जाता है। तो छानने के बाद जो कंटेंट प्राप्त होता है वो Euphorbia tea के रूप में जाना जाता है और इसमें वो सारे तत्व होते हैं जो इसके औषधीय और पौष्टिक तत्व हैं। इस प्रकार इस Euphorbia tea का उपयोग हेल्थ के लिए बहुत अच्छा माना गया है। इसके औषधीय गुणों के बारे में जानने के पहले यह आवश्यक है कि हम अपने खरपतवार के रूप में उगने वाले अति पौष्टिक और स्वादिष्ट सागों के बारे में जानें, जिससे कि हम उनका उपयोग कर सकें, क्योंकि यह पौधे हमारे आसपास स्वयं उगते हैं और भारी मात्रा में उपलब्ध होते हैं। यदि आपको ऐसे पौधों के बारे में रुचि है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।
तो आइए हम जानें इसके औषधीय गुणों के बारे में। यह पौधा पारंपरिक रूप से बहुत सारी बीमारियों के इलाज में उपयोग किया जाता रहा है। कारण यह है कि इसमें बहुत से ऐसे केमिकल तत्व जैसे कि alkanes, triterpenes, phytosterols, tannins, polyphenols और फ्लेवोनॉइड्स पाए जाते हैं। यह सारे तत्व इसे औषधीय गुण प्रदान करते हैं। इसकी पत्तियों का मेडिसिनली काफी उपयोग होता है। इसे Asthma weed भी बोला जाता है क्योंकि Asthma के इलाज में यह बहुत ही कारगर है। ब्रोंकाइटिस के में, कफ में, आ, सर्दी जुकाम में और सर्दी जुकाम में जो आ, फीवर हो जाता है उसके इलाज में इसका उपयोग किया जाता है। इसके अतिरिक्त Gastr-intestinal disorders जैसे कि डायरिया में, डिसेंट्री में, इंटेस्टिनल पैरासिटोसिस में इसका उपयोग किया जाता है। ट्रीटमेंट ऑफ Conjuctivitis में इसका उपयोग होता है। यह एंटी मलेरियल भी माना गया है और डेंगू के इलाज में जब ब्लड प्लेटलेट्स कम हो जाती हैं तो इसके सेवन से ब्लड प्लेटलेट्स की संख्या बढ़ती है। यह Anti-bacterial है, Antifungal है और एंटी इंफ्लेमेटरी भी है। यह सूजन को कम करने वाला पौधा है। इसमें कई तत्व ऐसे पाए जाते हैं जो कैंसरस सेल्स को वो मल्टीप्लाई करने से रोकते हैं, इसीलिए Anti-tumor भी इसे माना गया है। और एंटी अमीबिक भी यह होता है। एंटअमीबा हिस्टोलिटिका के इन्फेक्शन में यह बहुत ही कारगर औषधि के रूप में प्रयोग किया जाता है। अब आई सोर्स को अगर हम देखें, आंखों की बीमारियों में इसके लैटेक्स को लोअर आईलिड पर इस्तेमाल सुरमा के तरह इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन यह Anti-fertility को बढ़ावा देने वाला पौधा है। इसका बहुत हाई डोज लेने पर यह Anti-fertility कॉज करता है क्योंकि यह स्पर्म मोटिलिटी और डेंसिटी को सिग्निफिकेंटली रिड्यूस कर देता है, इसलिए Anti-fertility होने का खतरा होता है। स्किन की डिजीजों में इसके डिकॉक्शन को यूज़ किया जाता है। गले में जो भी बीमारियां इन्फेक्शन होता है उसमें इसको गार्गल के रूप में यूज़ किया जाता है। इसके रूट के काढ़ा को, जड़ों के काढ़ा को लैक्टेटिंग मदर्स यूज करती हैं, यदि उनमें दूध की कमी होती है तो यह दूध को बढ़ाता है। इसकी रूट्स को Snakebite में भी एंटीडोट के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। तो आज हमने इस पौधे के बारे में जाना जो हमारे परिवेश में उगता है, पौष्टिक है, औषधीय है और यह स्वयं उगने वाला वीड है जिसे नेचर ने स्वयं वरदान के रूप में हमें प्रदान किया है। और यदि हम ऐसे पौधों को पहचानेंगे और इनका अधिक अधिक उपयोग करेंगे तो हमारी न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी को बढ़ाने में यह बहुत ही कारगर होगा। इस तरह के बहुत से पौधे के बारे में इस चैनल पर बताया गया है जिसके वीडियो लिंक इन स्लाइड्स में उपलब्ध हैं। आप इन वीडियो लिंक के द्वारा ऐसे पौधों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।